ये कहानी अलादिन नाम के एक राजा की उपर आधारित है जो दिमाग से पूरी तरह पैदल होता है अब पूरी तरह बेवकूफ होने की वज़े से वो उपने देश में क्या-क्या कर नामे करता है ये हम आज की इस एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले हैं आज मैं जिस फिल हमके बाद से ही उसकी मा को मार दिया जाता है और इसके कुछ सालों बादी उसके बाप की भी हत्याँ कर दी जाती है और अब सिर्फ 7 साल की उम्र में अलादिन वाडिया का राज्या बन जाता है इसके बाद सीन यहीं कट होता है और हम कुछ साल बात का सीन देखते हैं जहां अलादिन अब बड़ा हो चुका है अलादिन अपने बाप की तरह ही संकी और पागल है और उसके मन में जो आता है वो वही करता है वो अपने देश में Olympic Games रखवाता है जिसमें वो खुद भी हिस्सा लेता है फिर गेम के दोरन अगर कोई उससे आगे निकल जाता है तो अलादिन उसे गोली मार देता है और खुद वो गेम जीट जाता है और इसी तरह वो Olympic में 14 गोल मैडल जीट जाता है इसके बाद अलादिन अपने महल के बाहर आता है और अपनी प्रजा को बोलता है कि जल्दी ही पूरी दुनिया हमारे आगे घुटने टेकेगी हम जल्दी ही nuclear weapon तैयार कर लेंगे पर किसी पर हमला करने के लिए नहीं बलकी शांती बनाये रखने के लिए और ये बोलते ही वो हसने लग जाता है इसके बाद अलादिन अपने nuclear research center में जाता है और वहाँ पर वो अपने चाचा तामीर से मिलता है फिर वो दोनों अंदर जाते हैं और वहाँ अलादिन देखता है कि उसकी मिसाल बहुती छोटी बनी है अब ये देखकर अलादिन को बहुत गुसा आजाता है और वो अपने scientist नदाल को बुलाने के लिए बोलता है पर इस पर बाकी के scientist उसे बताते हैं कि जब आप पिछली बार यहाँ पर आये थे तो अपने नदाल को मरवा दिया था अलादिन को इस बारे में कुछ याद नहीं होता पर जब वो अपने दिमाग पर जोड डालता है तब उसे याद आता है कि जब वो दो साल पहले यहाँ पर आया था तो उसने अपने scientist नदाल को मरवा दिया था आप film वापस present में आती है और एक scientist अलादिन को बोलता है कि शायद आप ये बात भूल गए थे पर इस पर अलादिन हसते वे उसे बोलता है कि मैं भूला नहीं था और फिर वो उस scientist को भी मरवा देता है इसके बाद अलादिन वापस अपने महल में आ जाता है जहां पर उसकी security में सिर्फ लड़किया होती है दरसल अलादिन अपनी security के लिए सिर्फ लड़किया ही रखता है ताकि बाद में वो उन्हें बजा सके फिर जब अलादिन अपनी कार से बाहर निकलता है तब ही वहाँ एक आदमी आकर उसे गोली मार देता है पर बाद में हमें पता चलता है कि ये आदमी अलादिन नहीं बल्कि उसका डुब्लिकेट था दरसल अलादिन हमेशा ही अपने साथ एक duplicate रखता है ताकि जब भी उस पर हमला हो तो हमेशा उसका duplicate ही मारा जाए अलादिन दिमाग से इतना चूतिया होता है कि वो अपनी duplicate की लाश को उठने के लिए बोलता है और फिर जब वो लाश नहीं उठती तो अलादिन अपने अंकल को इशारा करता है कि इसे भी मरवा दो फिर अलादिन के वहां से जाते ही उसके चाचा तामीर किसी को phone करते हैं और उसे बोलते हैं कि अलादिन इस बार भी बच गया और अब हमें उसके जैसे दिखने वाले किसी और को ढूड़ना होगा जो हमारा काम कर सके अब ये देखकर हम व्यूवर्स को पता चल जाता है कि अलादिन को उसके चाचा तामीर ही मरवाना चाते हैं ताकि वाडिया की पूरी सत्ता उनके हातों में आ सके इसके बाद ये लोग अलादिन के हमशकल को ढूड़ना शुरू करते हैं और उन्हें एक आदमी मिल भी जाता है जो बिलकुल अलादिन की तरह दिखता था पर ये आदमी भी अलादिन की तरह ही दिमाग से पैदल होता है दूसी तरह हम अलादिन को देखते हैं जो एक हॉलिवूड एक्टरिस मेगन फॉक्स के साथ पलंग तोड़ रहा होता है और पलंग तोड़ने के बाद वो उसके साथ एक फोटो घिचवाता है और वो उस फोटो को अपनी दिवार पर चिपका देता है उसी दिवार पर हम और भी कई सरी लड़कियों की फोटोस देखते हैं जिनके साथ अलादिन अब तक पलंग तोड़ चुका है अब यह सुनकर अलादिन डिसाइड करता है कि वो अमेरिका जाएगा फिर अलादिन अमेरिका आ जाता है और अमेरिका के लोग सड़कों पर उसके खिलाफ नारे लगाते हैं दरसल अमेरिका की लोग चाते थे कि वाडिया में डेमोक्रेसी हो और कोई भी बेवकूफ और पागल राजा उन पर अत्याचार ना करे इसके बाद अलादिन अपने सिक्यूरिटी हेड से मिलता है जिसका नम क्लिटोन होता है और वो अलादिन को बिल्कुल भी पसंद नी करता था फिर जब रात को अलादिन अपने होटल में सो रहा होता है तब ही वहां पर क्लिटोन आता है और वो उसको किड्नैप कर लेता है वो उसे एक torture room में लेके जाता है और वहाँ पर वो अलादिन को अपने हतियार दिखाता है जिससे वो उसे torture करने वाला है पर अलादिन उसके हतियारों का मजा कुड़ाने लगता है जिससे गुसा होकर क्लिटाउन उसकी दाड़ी काड़ देता है फिर वो उसकी दाड़ी को जला देता है पर दाड़ी पर लगी आक से वो खुद भी जल जाता है दूसी तरफ अलादिन भी खुद को रस्यों से आजात कर लेता है और वहाँ से भाग जाता है अब अलादिन की दाड़ी कट जाने की वज़े से कोई भी उसे पैचान नहीं सकता था फिर अगले दिन अलादिन उसी जगह जाता है जहां पर उसे भाशन देना था तबी वो वाँ पर देखता है कि उसका हमशकल उसके चाचा तामीर के साथ वहाँ पर भाशन देने के लिए जा रहा है और अब अलादिन ये सब देखकर समझ जाता है कि ये सारा खेल उसके चाचा तामीर का है अब अलादिन को बहुत ज़दा गुसा आजाता है और वो रेलिंग तोड़ कर अंदर जाने की कोशिश करता है पर तभी सिक्यूरिटी उस पर हमला कर देती है और वो नीचे गिर जाता है तभी वापर जोई नाम की एक लड़की आती है और वो उसे स्कूटी पर बिठा कर व वहां से चला जाता है अब अलादिन सडकों पर भटक रहा होता है और तभी वहां उसे नदाल दिखता है जिसे उसने कई सालों पहले मरवा दिया था अलादिन नदाल को जिंदा देखकर हैरान हो जाता है और वो उसका पीछा करने लगता है पीछा करते वे अलादिन एक ब मरा नहीं था और वो सब भाग कर अमेरिका आ गए थे, इसके बद वो सब यहां पर टता है कि तुम यहां पर क्या कर रहे हो, तो अलादिन उसे बताता है कि उसके चाचा तामीर ने उसे धोका दीया और वो वाडिया पर कबजा करना चाते हैं फिर अलादिन नदाल को बोलता है कि तुम्हें मेरी हेल्प करनी होगी जिसपर नदाल मान तो जाता है पर वो उसे बोलता है कि मुझे मेरी नोकरी वापस चाहिए जिसपर अलादिन भी मान जाता है फिर अगले दिन अलादिन और नदाल उस होटल के पास जाते हैं जहाँ पर अलादिन का हम शकल रहता है तबीमा पर अलादिन जोई को देखता है और उससे छुपने लगता है फिर नदाल उसे पूछता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो तो अलादिन उसे बताता है कि मुझे वो लड़की बिल्कुल भी पसंद नहीं है जिसपर नदाल उसे बोलता है कि अगर तुम इस लड़की को जानते हो तो उसकी मदद से हम इस होटल में आसानी से पहुंच सकते हैं अब अलादिन ना चाते वे भी जोई की शॉप में काम करने लगता है पर वहाँ पर वो ढंग से काम करने की बज़ए सबी चीजों को बिगार देता है फिर अलादिन को नदाल का कॉल आता है और वो उसे बताता है कि मैंने सारा प्लैन बना लिया है हम कैंटीन के सामान के बहाने से उस होटल में जाएंगे और वहाँ पर नकली अलादिन को हटा कर उसकी जगह असली अलादिन को ले आएंगे अब अलादिन को ये प्लैन अच्छा लगता है और इसके साथ साथ उसे धीरे धीरे जोई भी पसंद आने लगती है जिसकी वज़े से अब वो शॉप में अच्छे से काम करने लग जाता है और वो उसकी शॉप का पूरा नक्षा ही बदल देता है फिर एक दिन शॉप में एक औरत को लेबर पेन होने लगता है और उस समय इतना वक्त नहीं था कि उसे हॉस्पिटल ले जाये जा सके अब अलादिन को पता नहीं होता कि डिलिवरी कैसे करवाई जाती है पर फिर भी वो उस औरत की सक्सेस्फुल डिलिवरी करवा देता है पता हो जाती है और वो उसे वहां से जाने के लिए बोलती है फिर अलादिन जब सडकों पर घूम रहा होता है तो वो टीवी पर देखता है कि वाडिया के लोग उसके जाने से बहुत ज़दा खुश है और वो अपने देश में डिक्टेटरशिप नहीं चाते अब यह सब अलादिन को लगता है कि शायद उसे कोई भी पसंद नहीं करता इसलिए वो डिसाइट करता है कि वो अपनी जान दे देगा फिर वो एक पूल से कूत कर अपनी जान देने ही वाला होता है कि तब हम अपन नदाल आ जाता है और उसे समझाने लगता है अब अलादिन भी नद का नया सवीधान पड़ा जाना है इसी दोरा अलादिन उस पेपर को फार देता है जिसमें लिखा था कि वाडिया में अब डेमोक्रासी चलेगी फिर अलादिन ये बोलने वाला होता है कि वाडिया में हमेशे डिक्टेटर्शिप चलेगी पर तभी वहां पर जोई आजाती है और उसको देखते ही अलादिन अपना मन बदल देता है और वो एलान करता है कि वाडिया में अब डिक्टेटर्शिप नहीं होगी बलकि वहाँ पर सिर्फ डेमोक्रेसी होगी अब ये सुनकर सभी लोग खुश हो जाते हैं पर तभी वहाँ पर तामीर अलादिन पर वो एक जुईश है जिसको सुनकर अलादिन को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो जोई को भी मरवाने के लिए बोल देता है और कुछ इसी तरह से ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है